बिस्मिल्ला हर्वाइब रहीम असामने कुछ स्कूल कैसे आप सब उमीद है आप सब ठीक होंगे दिस इस माई नमबर बुक वण दिस इस माई नमबर बुक वण और नाओ ओपन यूर बुक कि तो बजो आज हम अपनी नेक्स फिक का काम स्टार्ट करने लगे हैं तो आएं देखते हैं अब अब आज आज कॉन और आउट का अब आपको टीचर बताएंगी इन और आउट किसे कहते हैं ओके स्टूडेंट्स अब आपको टीचर अधर एक्जाम्पिल से पहले बताएंगे यहाँ पे हमारे पास एक बोटल है और कुछ चौक्स हमारे पास बाहर है कुछ चौक्स जो है वो बोटल में जब कोई चीज किसी चीज के अंदर होती है तो उसको कहते हैं इन जब कोई चीज किसी चीज के अंदर होती है तो उसको कहते हैं इन और जब कोई चीज किसी चीज से बाहर होती है तो उसको कहते हैं आउट क्या कहते हैं आउट इन आउट अंदर को कहते हैं इन बाहर को कहते हैं आउट अंदर को कहते है in बाहर को कहते है out जैसे देखें, यहां पर अब ये chokes जो है चोक में जरा आरहे न आपको बोटल के अंदर तो ये बोटल के अंदर है तो अब हम इनको क्या कहेंगे in क्या कहेंगे in अब कुछ chokes जो रहे हैं, वो बोटल से बाहर है तो हम उनको क्या कहेंगे out क्योंकि वो bottle के अंदर नहीं है वो bottle से बाहिर है तो हमने क्या पढ़ा जो चीज बाहिर होती है उसको क्या कहते है out और जो चीज किसी चीज के अंदर होती है उसको क्या कहते है in three times मेरे जार repeat करें in out in out in out अब आपको टीचर बुग से बताएंगे, अब बुग की तरह आते हैं, बुग पे यहां पे हमारे पास एक जार बनाव है, इसके अंदर पानी है, मचलिया है, तो आपने मुझे बताना है, कि इन में से इन कौन सा है और आउट कौन सा है, हमारे पास यहां पे उपर नीचे द दोनों में पानी है, लेकिन फर्क क्या है, एक के अंदर फिश है और एक के बाहर है, तो हमने क्या बड़ा, जो चीज चीज के अंदर होती है, उसको क्या करते है, इन, जो चीज किसी चीज के अंदर होती है, उसको क्या करते है, इन, यहां पे जो फिश है, मचलिया है, वो जार के अंदर है ना पानी के अंदर है तो इसको हम क्या कहेंगे इन लेकिन यहां पर देखें जो मचलियां जो फिशिट हैं वो क्या है जार से बाहिर है पानी से बाहिर है तो इसको हम क्या कहेंगे आउट इन आउट इन आउट अब यहां पे हमने in and out का concept सीख लिया है तो अब हमने यहां पे क्या करना है कलर, all the fish, हमने यहां पे सारी फिश को क्या करना है, कलर करना है, जितनी फिश हैं यहां पे आपने उन सब को कलर करना है, जो फिश जार से बाहर है आपने उन फिश को ग्रॉूस कर देना है क्या in recommend I am a करना है इन सबको भी करने यह वह लेकिन आपने जो उनको क्रॉस सर्थ कर देना हैं क्मि धियुण इन करने ह Навें ओर फैंसिग नहीं आप Sand ऐखे स्टुडेंट्स लेक्स पर एकम करने हैं यहां पेख रहे हैं क्लाउद है उसके निच्याहां को भला नेरे है लाइन में यहां किसे अ लाइन में था सुरी लेफाज के वनाइन है प्रीया तॉब्रशाइता करने हैं tracing work पढ़ा है तो हम tracing work जहां पर भी पढ़ते हैं तो हम वहां पर क्या करते हैं tracing करते हैं नुक्तों के उपर उपर हम pencil भेरते हैं तो यहां पर आपने नुक्तों के उपर उपर आपने pencil भेरनी है कोई भी dot miss नहीं होना चाहिए आपने ध्यान से बड़े अराम से आपने इसकी tracing करनी है थाकि आपकी tracing खराब नहीं हो जब आप उपर tracing करेंगे तो नीचे देखेंगे नीचे भी हमारे पांस एक line है आपने उस line को start करना है big dot से आप start करेंगे और उसको dots के उपर उपर आप उसकी tracing करते जाएंगे कोशिश करनी है dots से इदर उदर आपकी tracing नहीं जाए ठीक है अच्छे से आपने tracing करनी है neat and clean tracing करनी है now come to the next page next page पे हमारे पास कौन सा काम है counting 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 अब हमारे counting स्टार्ट हो गई है तो आज हम first number कौन सा सीखने लगे है number one number one हम और new number कौन सा सीखने लगे है number one draw one eye of eight fish यहाँ पे आपने आपको one के सामने यह देखें फिश ने ज़र आ रही है आपने क्या करना है फिश की eye draw करनी है इस तरीके से छोटी से उसकी eye बनानी है आपने one eye आपने इस तरीके से सारे फिश में आपने one one eye draw करनी है ठीक है इस तरीके से और साथ पढ़ना है one number one which number is this one which number is this one नीचे आते हैं count and trace count and trace यहाँ पे हमने count करना है पिच्चे को और आगे हमने trace करना है number को तो देखते हैं यहाँ पे हमारे पास एक face बनाव है लेकिन हमारे पास कितने face है यहाँ पे सिफ one face है और number भी कौन सा है one तो आपने इसकी number one की tracing करनी है और इस dotted line को आपने trace कर देना है इसी तरह next नीचे आएंगे next पे आएंगे तो वहाँ पे हमारे पास कौन से picture है cat की picture तो cat भी हमारे पास कितनी है one अभी हमने number one पढ़ा है न तो इसलिए हमारे पास हर चीज one है ताकि हमें number one अच्छे से याद हो जाए number one एक चीज को कहते है number one किस को कहते है एक चीज को तो which number is this? आपने five to six times आपने number one पर tracing करनी है और इटक्रों君 त्रीश mechanics करनी है ठीक है? आपने इस one पर भी five to six time tracing करनी है इदर भी और इदर भी आपने जब भी वान लिखना है उसको आपने five to six time ही लिखना है ताके आपकी handwriting अच्छी हो और आपको one लिखना आजाए now come to the next page okay student next page पे देखते हैं क्या काम है trace, count and match trace, count and match यहाँ पे हमने tracing करनी है pictures को count करना है and then number को picture के साथ match कर देना है अब आप यहाँ पे देखेंगे हमारे पास कौन सा number है number one which number is this? one which number is this? one अब यहाँ पे हमारे पास जो picture one picture होगी हमने number one को उस one picture के साथ match कर देना है तो यहाँ पे देखेंगे हमारे पास first of all first block में हमारे पास कौन सी picture है flower कौन सी picture है flower अब let's count it कि कि कितने flower है one एक ही है ना, ज्यादा तो नहीं है तो हमने कौन सा number पढ़ा यहाँ पे one हम number one को one flower के साथ match कर देंगे now match it next block पे हमारे पास कौन सी picture है apples सबके favorite होते हैं ना सब अच्छे शोग से खाते हैं good let's count it how many apples are there one two how many apples are there two how many apples are there two हमने तो number कौन सा पढ़ा है one पढ़ा है apples कितने है two तो हमने number one को one picture के साथ match करना था ना two के साथ तो नहीं करना हम इसको छोड़ देंगे leave it next block पे हमारे पास यहाँ पे क्या है chick क्या है chick let's count it one two one two how many chicks are there two यह भी तू है हमने number कौन सा पढ़ा है one पढ़ा है तो हम इसको भी क्या करेंगे match नहीं करेंगे leave it last block पे आते है लास्ट प्रोग में हमारे पस क्या है butterfly good butterfly तो butterfly हमारे पास कितनी है one good butterflies कितनी है one हमने number भी कौन सा पढ़ा one one बंटर प्लाइव तो आप नेंबर वन गओ बटरफलाइव के सांद मैच कर देना है ना मैच वैद ना काम थी नेक्स स्विए प्लेड सेड प्रेश किसा प्रोइट को हम पढ़ा है ना आपने नंबर वन की ट्रेसिंग करनी है यहां पे आप देख लिए होंगे हमारे पास जो नंबर वन लिखा है उसके उपर डॉट भी है और 1 ही डोट है तो यह किसलिए है आपने उसको डॉट को पाउंड करना है यहां पर आते हैं त्रेसिंग पे नीचे आप करेंगे उपर धेखेंगे आपके पास कितने त Team 1-dot है तो हम दिद दॉस है एक हमेज लिवाग के तरह बहुति ही तरह सारे ब्लॉक्स में वन की खेसिंग करनी करके बड़े धियान से बड़ी अराम-अराम से आपके काम नीट और देट हो और काम अधाय देड़ से propy करी हें पाराब में पाराफ तकर